गाइस आज 11 जुलाई है और सुबह 6 बज रहे हैं और जियो ने अपने सारे प्लान जो हैं वो चेंज कर दिए हैं। बहुत सारे नए प्लान्स आ गए हैं, तो फटाफट मैं आपको समझाता हूं कौन से प्लान में आपको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। So hi guys, this is Siddhant and you are watching SidTalk. So guys, जैसा आपको पता है 15 जून के बाद बहुत लोगों के summer surprise offer, Jio Dhan Dhana Dhan offer खत्म हो रहे हैं। तो अब जियो ने क्या किया है, नए यूजर हो या पुराने यूजर हो, 399 में jio dhan dhana dhan वापस ले आया है। मतलब ये सारे प्लान जो है आपको उनकी वेबसाइट पर मिल जाएंगे। मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो देखिए 399 रुपीज़ जो 309 में चीज़ें चलती थी वो अब हो गई हैं 399 में। अब ऐसा नहीं है कि आप प्राइम यूज़र हो, पहली बार रिचार्ज करा रहे हो, दूसरी बार रिचार्ज करा रहे हो, ये सारे रिचार्ज जब भी आप कराओगे आपको बेनिफिट मिलेगा। तो 149 के पहले जितने रिचार्ज थे 19 रुपीज़ का, 49 रुपीज़ का, 96 रुपीज़ का, ये सारे तो वैसे ही हैं। 149 में आपको टू जी बी मिलता है टोटल 28 डेज़ के लिए, तो ये तो वैसा ही रखा गया है। लेकिन 309 में बताया जा रहा था कि 84 डेज़ पहले मिलता था अगर पहला रिचार्ज कराते थे, उसके बाद 28 डेज़ मिलता था। लेकिन अब कॉम्प्लीमेंट्री उनने 28 डेज प्लस 28 डेज, दो महीने 56 डेज आपको मिल जाएगा। 309 आप कभी भी कराएं, पहला रिचार्ज कराएं, दूसरा रिचार्ज कराएं, और चीज़ें उसमें वही हैं, एक जीबी पर डे, उसके बाद 128 के बी पी एस के साथ speed, S M S free, call free. उसी हिसाब से 349 का भी नया प्लान इसमें दिखाया जा रहा है, जो उसकी भी वैलिडिटी 56 डेज बताई जा रही है। उसमें आपको 20 जीबी डेटा मिलता है पूरे 56 डेज के लिए। अब ये 20 जीबी आप एक दिन में खत्म कर दें या 56 डेज में आप ये 20 जीबी खत्म करें, ये आपके ऊपर है। और 399 में उनने अब jio dhan dhana dhan offer वापस लॉन्च कर दिया है। तो आप नए यूजर हो, पुराने यूजर हो, कोई भी यूजर हो, आपको जो है वन जीबी पर डे मिलता रहेगा 84 डेज, मतलब 28 प्लस 28 प्लस 28, तीन महीने 399 में वापस आपको वन जीबी पर डे मिलता रहेगा। 509 वाला जो प्लान पहले चलता था वैसा ही चलेगा, लेकिन अब अगर नए यूजर हो या पुराने यूजर हो, आपको 56 डेज के लिए मिल जाएगा टू जीबी पर डे। और 509 के बाद जो बड़े प्लान है उनमें अगर आप देखेंगे तो 999 में 90 डेज, तीन महीने के लिए आपको 90 जीबी मिलेगा, वन जीबी पर डे मान लीजिए, या 90 जीबी आप पूरे एक दिन में खत्म कर दीजिए, लेकिन 90 डेज तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। तो ये सारे प्लान जो है जियो ने वापस नए लॉन्च किए हैं, क्योंकि जियो को भी पता था कि 15 अप्रैल के बाद बहुत लोगों का समर सरप्राइज खत्म होने वाला है, धन धनाधन खत्म होने वाला है, तो कहीं ना कहीं उसको और बहुत सारे प्लान्स लाने थे। अगर आप अभी रिचार्ज पे जाएं तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए सारे प्लान के आगे इनने JDDD लिख दिया है, मतलब जियो धन धनाधन अब सारे ही हो गए, जितने प्लान चलते हैं सारे प्लान, इनकी वैलिडिटी अब इनने इंक्रीज कर दी है। पहले बोलते थे 309 में आपको 84 डेज मिलेगा अगर आप पहला रिचार्ज कराते हो तो, लेकिन अब यहाँ पे जो है वो कॉम्प्लीमेंट्री सबके लिए हो गया है, पुराने यूजर हो नए यूजर हो, 309 कराओगे तो वन जीबी पर डे आपको 56 डेज के लिए मिलेगा, और 399 कराओगे अगर थोड़े से ज़्यादा रुपए आप देते हो तो फिर आपको तीन महीने वापस वही वन जीबी पर डे मिल जाएगा, और 509 में टू जीबी पर डे मिलेगा, और 28 28 मतलब टोटल 56 डेज के लिए आपको मिल जाएगा। तो आप नीचे कमेंट में बताइए कि क्या ये वर्थ है। दूसरे ऑपरेटर्स में अगर हम देखें तो वो तो वैसे ही हमको पागल बनाते रहते हैं कि आप 303 का कराओगे तो एक जीबी पर डे मिलेगा, फिर उसमें कॉलिंग पे लिमिट है, ये है वो है। लेकिन अब रिलायंस जियो ने यहाँ वापस मास्टर स्ट्रोक खेल दिया। अब ये लग रहा है कि नए यूजर हो पुराने यूजर हो, आपको 309 में 56 डेज दो महीने मिल जाएगा वन जीबी पर डे। 349 में आपको 20 जीबी मिलेगा, लेकिन उसमें डेटा कम है लेकिन आपको जो है ट्वेंटी जीबी पूरा एक साथ दिया जाएगा, फिर आप एक दिन में खत्म कर दें या 56 डेज तक चलाएं। और 399 वाला मास्टर स्ट्रोक प्लान लग रहा है जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग को फोर्स करेगा लेने के लिए कि वो तीन महीने वन जीबी पर डे ले पाएँ। मतलब अगर मैं 399 को डिवाइड करता हूँ तीन से तो मुझे जो है one thirty three rupees per month के हिसाब से मिलता है 28 डेज के लिए वन जीबी पर डे, जो सबसे कम मान सकते हो आप पूरी दूसरे ऑपरेटर से अगर आप कंपेयर करें तो। अब एक बात का ध्यान रखें वीडियो क्लोज करने के पहले कि आपने जो रिचार्ज किया था जियो धन धनाधन या जियो समर सरप्राइज वो अभी चलेगा। मतलब यह है कि 15 अप्रैल अगर आपकी एक्सपायरी डेट दिख रही है उसके बाद भी वो एक महीने और चलेगा, क्योंकि उसकी टर्म्स एंड कंडीशन में यही कहा गया था कि 90 डेज के बाद वो रिचार्ज वापस एक्टिवेट होगा। मतलब अगर जुलाई में आपका खत्म हो रहा है कोई भी ऑफर जो पुराना चल रहा था, उसके बाद एक महीने और अभी आपका चलेगा, तो अभी रिचार्ज बिल्कुल ना कराएं। जब आपकी सिम में वो पुराना वाला जो प्लान एक्टिवेट हुआ होगा अप्रैल के बाद वो एक्टिवेट होगा, अब जुलाई से अगस्त तक वो जब खत्म हो जाए उसके बाद ये वाले प्लान एक्टिवेट कराएं। उसके पहले प्लीज आप अपना पैसा बर्बाद ना करें, क्या पता आने जाके आगे जाके दूसरे ऑपरेटर और कोई ऑफर ले आए और फिर जियो वापस से इसको अपडेट करे तो फिर आपका पैसा फंस जाएगा। तो अभी आप रिचार्ज ना कराएं जब तक आपका पुराना जो पेंडिंग रिचार्ज है वो खत्म नहीं होता है। जियो summer surprise offer और jio dhan dhana dhan offer के बाद वो स्टार्ट होगा एक महीने वापस 28 डेज आपको वापस 309 या 303 जो भी हमने कराया होगा समर सरप्राइज में वो स्टार्ट होके अगस्त तक तो चलेगा ही चलेगा। अगस्त के बाद जितने आपने पुराने रिचार्ज कराए होंगे उसके बाद प्लीज आप ये सारे रिचार्ज कराइएगा, उसके पहले रिचार्ज मत कराइएगा। अब आप नीचे कमेंट में बताइए, सारे यूजर्स को शेयर कर दीजिए कि ये जो ऑफर आए हैं ये सारे सबके लिए हो गए हैं, अब नए यूजर हो पुराने यूजर हो। लेकिन यहाँ पे एक टर्म्स एंड कंडीशन लिखी हुई है कि आपको प्राइम मेंबरशिप तो लेना ही लेना है, बिना प्राइम मेंबरशिप कोई भी ऑफर नहीं होगा। तो ये तो वही बात हो गई, हमको तो जियो ने बोला था कि प्राइम मेंबरशिप आप अभी ले सकते हो इकतीस तक, लेकिन अब ये कॉम्प्लीमेंट्री हो गई है। नई सिम लो पुरानी सिम लो, 99 का प्राइम मेंबरशिप आपको लेना ही है जब भी आप सिम एक्टिवेट कराएंगे, उसके बाद जाके आपको ये सारे प्लान मिलेंगे। तो ये तो एक बात वो हो गई कि हमने जो 99 कराया था अब वो सबके लिए हो गया है। तो अब ऐसी बात नहीं है कि 99 कोई नहीं करा सकता, हमेशा कभी भी कोई भी करा सकता है 99। और इवन ये कंपलसरी बन गया है कि 99 नहीं कराओगे तो आपको ये प्लान्स नहीं मिलेंगे। तो आप नीचे कमेंट में बताइए कि जो 309 में मिलता था वो इन्हें 399 में कर दिया है, तो नीचे कमेंट में बताइए कि क्या ये वर्थ है आपके लिए। डेटा इंक्रीज हुआ है क्योंकि जीएसटी भी लगा 18% टेलीकॉम में और इंक्रीज हुआ है, तो उसके हिसाब से देखा जाए तो प्लान्स और इंक्रीज हुए हैं, रेट और इंक्रीज हुआ है। अब जियो ये चाह रहा है कि पर यूजर वो एवरेज 399 रुपीज तो निकाल ले तीन महीने का, ताकि इसका जो ओवरऑल इनका रेवेन्यू देखेंगे तो वो ज्यादा आएगा। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए आपके फ्रेंड्स के साथ, उनको भी बता दीजिए जियो के नए नए प्लान्स आ गए हैं। जियो डॉट कॉम और माई जियो ऐप पे आप ये सारे प्लान्स देख सकते हैं। लेकिन प्लीज़ मेरी बात नोट करिए, आप अभी ये रिचार्ज ना कराएं क्योंकि summer surprise offer के बाद आपका जो एक बहुत पहले का रिचार्ज पेंडिंग है, जितने आपने पुराने रिचार्ज कराए होंगे वो सारे पेंडिंग है, वो पहले आने दीजिए, वो सारे एक्टिवेट होने दीजिए, वो सब खत्म हो जाने दीजिए, उसके बाद रिचार्ज कराइए। So I hope you like this video, thank you.